गाइज आज हम बात करेंगे MongoDB के ट्यूटोरियल पार्ट एट के बारे में, जिसमें गाइज आज काफ़ी इंपॉर्टेंट ट्यूटोरियल है। MongoDB compass क्या है, कैसे इंस्टॉल करना है, बाकी सब हम देखने वाले हैं। बिगनर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। मैं अपने यहाँ पे एक्सपीरियंस से आपको बताऊंगा MongoDB compass का यूज़ क्या है, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा एंड then second point हमारा ये कि इसे आप कैसे परफेक्ट वे में इंस्टॉल कर सकते हैं। बेसिकली दो वेज होते हैं, तो दोनों को हम जानेंगे and how to connect MongoDB Compass, कैसे कनेक्टिविटी हम यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो मैं आपको MongoDB compass के बारे में एक्सप्लेन कर दूं। MongoDB एक कंपास जो है एक GUI interface आपको प्रोवाइड करता है। अगर आपने हमारे सेवन्थ ट्यूटोरियल तक देखे होंगे तो नहीं देखे तो आई बटन पर देख लीजिएगा। उसमें क्या हो रहा था, हम वहां पर MongoDB सेल यूज कर रहे थे। लाइक मैं यहाँ पर अगर आपको दिखाऊं, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करता हूं एंड then guys आपने हमारे ट्यूटोरियल फॉलो करे हो तो हम यहाँ पर जैसे ही मोंगो टाइप करते थे तो हमें यहाँ पर जो है आउटपुट मिल जाता था, ठीक है। एंड then मतलब सर्वर स्टार्ट हो जाता है। आउटपुट पाने के लिए आप यहाँ पे लिखते थे लाइक हमारे कितने डेटाबेसेज हैं, तो ये सब हम काम कर रहे थे यहाँ पे कमांड्स के द्वारा, ठीक है। इसी काम को ईजी करने के लिए, आपकी लाइफ को ईजी करने के लिए, अट्रैक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर जन्म जन्म ले लिया इसने MongoDB compass ने, ठीक है। अब ये MongoDB compass जो है, आप जितना भी काम यहाँ पर आप कमांड्स के द्वारा कर रहे थे वो काम इस, इससे काफी ईजी हो जाता है, ठीक है, क्योंकि ये आपको GUI इंटरफेस प्रोवाइड करता है जिसमें आपको कुछ एक्शंस करने होते हैं। आपके वहां पर डेटाबेसेस वगैरह, डॉक्यूमेंट्स, फील्ड्स आप यहाँ पर इजीली क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो और कुछ नहीं है, बस इतना ही है MongoDB compass में। इसका आपको GUI interface कैसे इंस्टॉल करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो देखिए दो वेज होते हैं, या तो आप जब मोंगो को इंस्टॉल कर रहे हो, लाइक अगर आपने मेरा फर्स्ट ट्यूटोरियल, सेकंड ट्यूटोरियल देखा हो जिसमें कैसे इंस्टॉलेशन करना है, तो उसमें वहाँ पे MongoDB compass का साइड में टिक आ रहा होता है, ठीक है। बेसिकली अभी मैं यहाँ पर दे नहीं सकता क्योंकि मेरे पास कोई सबूत नहीं है, पर आप करोगे तो वहां पर एक लेफ्ट साइड में टिक आता है सबसे लास्ट में जाकर के, ठीक है। तो आप वहां पर टिक करके उसे इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपने हमारे ट्यूटोरियल्स फॉलो करे हो तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, अब हम यहाँ पर डाउनलोड करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कंपास MongoDB, ठीक है। तो आपको जो पहला लिंक मिल जाता है आप उसी को क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो बेसिकली मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, पर मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कैसे आपको जाना है। तो आपको यहाँ पर जाना है, डाउनलोड नाउ पर आपको क्लिक करना है डायरेक्ट, ठीक है। डाउनलोड नाउ पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आ जाओगे आप। देखिए MongoDB सेल तो आपने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा होगा, I hope. And then guys यहाँ पर आ जाता है, अब हमारी बारी है मोंगो कंपास की, ठीक है। तो ये आपको अवेलेबल डाउनलोड्स ये आपको दिखाई देगा 1.30.1 इसका स्टेबल वर्जन चल रहा है। एंड then guys यहाँ पर आपको प्लेटफॉर्म में ये आपको जिप बाय डिफॉल्ट बोल रहा होगा, ठीक है। आपका जो भी वर्जन है वो आप चेक कर सकते हैं। मैं यहाँ पर MSI को यूज करूंगा, ठीक है। बेसिकली क्या है, जिप को मैं इंस्टॉल करूंगा, फिर मुझे एक्सट्रैक्ट करना होगा एंड then file को रन करना होगा। अब ये क्या है, माइक्रोसॉफ्ट इंस्टॉलर है जिसके क्लिक करते ही मेरा डायरेक्ट डाउनलोड होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट डाउनलोड करूंगा। देखिए बेसिकली मैंने यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे, इसे यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ, ठीक है गाइस। अब देखिए मैं चलता हूँ अपने डाउनलोड्स में एंड then मैं आपको डाउनलोड करके सॉरी मैं इसका सेटअप करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैंने रख रखे हैं। तो ये तो बेसिकली एक वो वाली फाइल थी जिस टाइम पे हमने सेकंड ट्यूटोरियल देखा था वो है, और ये वो है जो अभी मैंने आपको डाउनलोड करी थी, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं MongoDB compass आपको दिखाई दे रहा है। एंड then guys मैं जैसे ही इस पर डबल क्लिक करूंगा एंड then guys यहाँ पर बोलेगा नेक्स्ट करने को बोलना है अपना। एंड then यहाँ से आप अपनी डायरेक्टरी चूज कर लीजिएगा। बेसिकली मैं सी में नहीं रखूंगा क्योंकि बेसिकली मेरा सी जो है ओवरलोड हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पर अपना एफ चूज कर लेता हूँ। और मैंने यहाँ पर एक ऑलरेडी फोल्डर बनाया हुआ है जी के एल एम MongoDB, यहाँ पर मैंने कहीं बनाया है Mongo J K L M mongodb compass, mongodb compass नहीं है। बेसिकली मैं यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर एक मैं फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ। सबसे पहले मैंने बनाया था, बेसिकली मैंने अनइंस्टॉल कर दिया था आपके लिए कि मैं आपको स्टार्टिंग से सिखाऊं, ठीक है। वो अनइंस्टॉल करने में सारा ही चला गया मेरा फोल्डर, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पर क्रिएट कर लिया, ओके कर देता हूँ एंड then next कर लेता हूँ और इंस्टॉल कर देता हूँ, ठीक है गाइस। इतना टाइम लेगा एंड then आपका जो है यहाँ पर इंस्टॉल करने के लिए यस कर दीजिएगा, आप, आपका जो है सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये आपका प्रॉपर वे में इंस्टॉल हो जाता है तो आपको सिंपल करना है क्या वो अभी हम देखते हैं। तो थोड़ा टाइम ले रहा है इंस्टॉल होने में, तो देख सकते हैं इंस्टॉल हो चुका है, फिनिश कर दीजिएगा आप। एंड then guys आपको करना क्या है, देखिए बेसिकली मैं अभी फिलहाल मैं आपको कमांड प्रॉम्प्ट बंद कर देता हूँ। एंड then guys आपको विंडो दबाना और आपका जो है मेरा बेसिकली यहाँ पर आपको टॉप पर दिखाई दे रहा है, अगर आपको ना दिखाई दे तो आप यहाँ पर सर्च कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे MongoDB compass लिख लेता हूँ और मैं यहाँ पर डायरेक्ट ओपन कर दूंगा, ठीक है गाइस। इतना काम करना है आपका जो है MongoDB का कंपास यहाँ पर अब रन होना स्टार्ट हो चुका है। तो ये थोड़ा टाइम ले रहा है ओपन होने में। एंड then guys जैसे ही ओपन होता है तो हम यहाँ पर इसके साथ खेलेंगे, ठीक है। हम्म हम्म ओपन हाँ हो गया, देख सकते हैं गाइस ओपन हो गया। एंड then guys यहाँ पर थोड़ा आपको टाइम लगेगा, यहाँ पर इसका यूजर इंटरफेस ऐसा नहीं होगा, थोड़ा यहाँ पर आपको टेक्स्ट वगैरह दिखाई देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं आ गया, ठीक है। अब देखिए आपको करना क्या है, यहाँ पर देखिए कनेक्ट है, ठीक है। कनेक्ट पर आप क्लिक कीजिएगा, न्यू कनेक्शन पर आप क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। एंड then new connection पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको एक same as it is window नजर आने वाली है, ठीक है। अभी आप बोलोगे कि ये दोनों विंडोज आप क्यों खुलवा रहे हो, दोनों देखने में तो सेम है, बट मैं बेसिकली आपको एक थोड़ा इससे इंटरफेस करा रहा हूँ कि आप इसमें ऐसा भी कर सकते हैं। लाइक मान के चलिए आपको मल्टीपल डेटाबेसेस के साथ कनेक्शन करना हो तो आप ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने कनेक्ट करके न्यू कनेक्शन दिखाया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको करना क्या है, ये फिल इन कनेक्शन फील्ड्स बोल रहा है, ठीक है, इंडिविजुअली। तो आप इस पर क्लिक कीजिएगा गाइस। अभी देखिए यहाँ पर जो है आपके में हो या नहीं हो, ठीक है, बेसिकली होगा, मैं ये नहीं बोल रहा नहीं होगा, होगा, ठीक है। तो बेसिकली ये ऑटोमेटिकली आपका पोर्ट नंबर ले लेगा एंड then यहाँ पर आपके ऑथेंटिकेशन वगैरह पूछेगा, अगर आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हैं। बेसिकली मैं तो नन रख रहा हूँ यहाँ पे एंड then local host है, मोर ऑप्शंस में आपके कुछ ये ऑप्शंस हैं, तो आप इनसे छेड़खानी ना करें, जब करनी होगी जब हम बता देंगे, ठीक है। अभी देखिए क्या होता है, जब आप ओल्ड वर्जन यूज कर रहे होंगे MongoDB का, तो आपको करना क्या होता है, कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करना होता है एंड then guys यहाँ पर आपको MongoDB का सर्वर स्टार्ट करना होता है। तो मैं यहाँ पर जो है मोंगो लिखता हूँ एंड then guys मेरा स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको नहीं पता है मोंगो कैसे लिख के स्टार्ट हो रहा है मेरा, आपका नहीं हो रहा है तो आपने एनवायरनमेंट पाथ सेट नहीं किया होगा, जो कि हमने ट्यूटोरियल 2 में बताया है कैसे प्रॉपर वे में इंस्टॉल करना है, ठीक है। पर मैं गाइस मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर यहाँ पर आपका जो है ये इंस्टॉल हो गया और आपने यहाँ पर कनेक्टिविटी कर ली है, तो अब यहाँ पर जैसे आप यहाँ पे लाइक मैं लिख रहा हूँ मोंगो, ठीक है। तो अब देखिए ये बेसिकली पोर्ट नंबर क्या है, बेसिकली आपका पोर्ट नंबर ये है। जैसे आपने यहाँ पर मोंगो लिखकर आपको जो आया, तो मैं आपको ऊपर ले जा करके दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं गाइस आपको ये MongoDB और जो आपका लोकल होस्ट है और जो आपको ये वाला आपको ये पोर्ट नंबर दिखाई दे रहा है, बेसिकली यही पोर्ट नंबर है और ये उससे ऑटोमेटिकली कनेक्शन कर देगा आपका, ठीक है। आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। और देखिए बहुत से अगर आपके सेटअप लाइक मैं यहाँ पर देखिए मैंने कैंसिल कर दिया, ठीक है, कमांड प्रॉम्प्ट मैं बता रहा हूँ क्या आपको प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए आपने कमांड प्रॉम्प्ट बंद कर दिया है एंड then guys अगर आप अब कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे तो क्या आपका कनेक्ट होगा या नहीं, वो मैं आपके ऊपर देखता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर कनेक्ट किया तो मेरा यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा, पर I think कि आपके में कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं कनेक्ट होता तो आपको एक काम करना है, देख सकते हैं गाइस मेरा यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और मेरे यहाँ पर डेटाबेसेज आ चुके हैं, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। मेरे एडमिन है बाय डिफॉल्ट होता है, कॉलेज नाम का जो कि हमने पिछले ट्यूटोरियल्स में ऑलरेडी देखा है, and then config e commerce जो है मेरी कंपनी का है जिस पर मैं काम कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए ये बेसिकली हमने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया। एंड then guys अगर आपका कनेक्ट नहीं होता है तो आप क्या करिए, विंडो कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन करिए अपने को एंड then Mongo लिखिए, आपका जो सर्वर है वो स्टार्ट कर दीजिए। एंड then guys क्या करिए, आप इसे मिनिमाइज कर दीजिए और मैं यहाँ से भी इसे कट कर देता हूँ। बेसिकली मेरा पर्पस था कि आपको एक न्यू कनेक्शन बताना, ठीक है। आप जैसे MongoDB compass को ओपन करोगे तो यहाँ से भी डायरेक्ट आप कर सकते हो, जरूरी नहीं है न्यू कनेक्शन करो, ठीक है। तो हम लोकली काम कर रहे हैं तो ऐसा काम कर सकते हैं। अगर आपको मल्टीपल कनेक्शन करने हैं तो आप उसको तब यूज करिएगा टैब को, ठीक है गाइस। तो देख सकते हैं गाइस मेरा अब जो है सिंगल टैब में ही चल रहा है, ठीक है। अभी देखिए मेरा तो डायरेक्ट कनेक्ट हो रहा है, मैं यहाँ पर अगर कमांड प्रॉम्प्ट को रन नहीं कर रहा हूँ फिर भी, ठीक है, बट बाय the way आपके केसेस में नहीं होता तो आप एक बार मोंगो को स्टार्ट कर लीजिएगा, तब आप यहाँ पे कनेक्शन कीजिएगा, ठीक है। तो अब मेरा काम है यहाँ पर आपको थोड़ा इंटरफेस आपको करा दूं। तो यहाँ पर आपको साइड में डेटाबेसेस दिख रहे हैं, एडमिन है, कॉलेज है, जो कि हमने पिछले ट्यूटोरियल्स में दिखा था, तो हम इसी पर वर्क करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट्स नाम का आपका कलेक्शन दिख रहा है। बेसिकली क्या है ये, बेसिकली कलेक्शन है, आप इसे MySQL में टेबल्स बोलते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हैं एक न्यू कलेक्शन। यहाँ पर देखिए व्यू कर सकते हैं आप इसे कुछ इस तरीके से या इस तरीके से, मतलब लाइन ऑफ रिकॉर्ड्स या ग्रिड, ग्रिड में, ठीक है। एंड then guys यहाँ पर इसके अंदर जाने के लिए आपको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है, यहाँ से आप डिलीट भी कर सकते हैं डायरेक्ट। एंड then guys यहाँ पर थोड़ा आपको इंटरफेस से आपको इंटरेक्ट करा देता हूँ, ठीक है गाइज। यहाँ पर देखिए बेसिकली मेरे पास अभी कोई रिकॉर्ड्स नहीं है, क्योंकि हमने पिछले ट्यूटोरियल में ही सारे रिकॉर्ड्स डिलीट कर दिए थे, क्योंकि हमने डिलीट ऑपरेशन देखा था। एंड then guys यहाँ पर कुछ एग्रीगेशंस हैं जो कि मैं अभी यूज करता हूँ बेसिकली कंपनीज में, तो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। ये कुछ स्कैमाज हैं, एक्सप्लेन प्लान है, ये बेसिकली हम आगे देखेंगे, वैलिडेशन हैं कुछ, तो ये सब हम कवर करेंगे धीरे धीरे। बट आपका जो पर्पस था कि वो आप यहाँ से कैसे यहाँ पर यूज हो सकता है वो आपको मैंने बता दिया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स दिखता कैसे, लाइक मैं अगर आप लोग को अपनी कंपनी का दिखाऊं, एक प्रोजेक्ट जो चल रहा है एड्रेस, ठीक है, इसमें एक एड्रेस डला हुआ है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। ये बेसिकली क्या है, एक कलेक्शन के अंदर डॉक्यूमेंट है, ठीक है। अब डॉक्यूमेंट के अंदर ये जो यूजर आईडी है, एड्रेस है, ये बेसिकली क्या है, यहाँ पर आपको क्या दिख रहे हैं, ये फील्ड्स हैं, ठीक है। तो एक डॉक्यूमेंट के अंदर आपको फील्ड्स नजर आ गए और ये बेसिकली एक एरे है और आप यहाँ से इसे क्या कर सकते हैं, इजीली अपडेट भी कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर आप क्या करें, इस पर क्लिक करके और यहाँ से आप स्ट्रिंग वगैरह चेक कर सकते हैं। बेसिकली यही फायदा है इसका, जीयूआई में आप इतना काम इजीली कर सकते हैं। और उसमें क्या होता था कि आपको कमांड प्रॉम्प्ट में आपको बताना होता कि ये स्ट्रिंग करना है कि एरे करना है, फलाना ढिकाना, तो आप वहां से इतनी जल्दी नहीं कर पाते। और यहाँ से देखिए इजीली अपडेट भी कर सकते हैं। तो बेसिकली अभी मैंने कोई चेंज नहीं किया इसलिए अपडेट नहीं मांग रहा, ठीक है। तो आज का बस यही ट्यूटोरियल है, आगे हम इस पर वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। बेसिकली हमारा जो डेटाबेस रहेगा बेसिकली कॉलेज वाला ही रहेगा, इस पर हम आगे वर्क करेंगे, ठीक है गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो यार लाइक करें, सब्सक्राइब करें, एंड then आगे हम ट्यूटोरियल ऐसे ही अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगा। अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट जरूर करें, अगर आपको कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए तो आप वो भी बताइएगा। सो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, जब तक के लिए good bye and then best of luck.